मस्कार दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका आपकी चैनल देभूमियोतरा खंड में दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करते हैं वीडियो जादा से जादा लोगों तक सेयर करें न्याय के देपता गोलु देपता के लिए परशिद्व है गोड़ा खाल मंदिर को घंतियों के मंदिर के नाम से भी जाना जाता है गोलु देपता ता मंदिर भर्व्यों आकर्सक है चारो ओड टकी घंतिया भक्तो की अरजियां इस चीज का प्रतिक है कि उत्राखंड में गो निबेरा गाов की महला को जाता है यहो महला वर्षोपूरव अपनी परिजनों द्वारा सतायी जाते थी उन्हाने चंपावत अपने माई के जाकर गोलु देपता के नयाये हेटू सांद चलनी की प्रात्ना थे इसी कारण गोलु देपता उस महिला के सांद धोड़ा बड़ा खाल मंदीर में विश्चिता यह भी है कि सद्धालू में अपनी मान्दाए काज़ और पत्रों पर लिए और उसे टांग देते हैं बड़ा खाल का सिताब्दी गड़ते हैं विश्चिता यहां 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 भी मान्दा है कि अगर कोई नव विवाहिक जोड़ा दस्थन करने आता है तो उनका रिष्टा साथ जन्मों तक बन जाता है बड़ा खाल का सिताब्दी गड़ते है घोड़ों के लिए पानी का तालाब बड़ा खाल एक छोटा सा गाउं है जो की पहाडी छेतर में पड़ता है जो मुख्य भगवान गोलु देता के लिए परसिद्ध है घोड़ा खाल मंदिर समदूतल से 2000 मिटर की उचाई परिस्तित है घोड़ा खाल जहां आपने प्राकृतिक सौंदरी के लिए विख्यात है वहीं यहाँ आज्ध्यात्मों और प्रमुख धार्मिक इस्तलों के लिए भी विख्यात है विश्चुबर में यहां हर वर्स सद्धालों की बड़ी भीर उमरती है लेकिन नवरात्तो और सावन के महने में जादा सद्धालों यहां पहुंसते हैं घोड़ा खाल मंदिर में चारो ओर टकी घंटिया वह भुक्तो के कागज पर लिखे मनत सपस्ट अंदाज लगाया जा सकता है कि देव गुलु में गुलु देवता को याई के देवता के रूम में पूल जाता है मंदिर के हर तरह धजारों मौखा लोगों के गुलु देवता के आस्टा का घंटिया गुलु देवता को और बही नमों से भी जाना जाता है जैसे गुलु बला गोलिया और वरा बैरो चाहलो दोस्तों अगर आप बोलो देटर के बारे में थोड़ा खाल मंदिल के बारे में और अठी जानना चाहरे हैं तो आप मेरे ब्लॉगर के पेज़ पर ब्लॉगिन कीजिए वहां मैं इसका लिंक को मैं अपको नीचे डिस्क्रिप्सिम पर देदेंगा तो वहां से जरूर जानने वहां के बारे में और ब्लॉगर पेज़ पर फॉलो कर लीजिए मुझे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा वीडियो ज्यादा से ज्यादा लोगों तक सेयर करें जै देभूमी जै उत्राखने